आज के वीडियो में इसी टॉपिक को में कवर करूंगा और आज के वीडियो स्पेशली में बिगिनर्स लोगों के लिए कवर कर रहा हूं जो बिगिनर्स है जो उन्हें फर्स टम अपने घर में एक वाइफाइ ब्रॉडबैन लगा के रखा है और उन्हें नहीं पता कि किस तरीके से अपने राउटर का पासवर्ड सेट और चेंज करना है किस तरीके से आप उस ओप्शन को फाइंड आउट कर सकते हैं इस एक वाइफाइ ब्रॉडबैन आपने वाइफाइ ब्रॉडबैन अपने नेटवर्क में आपको यहाँ पर एक गेटवे का ओप्शन बिलेगा आपके broadband का अलग gateway होगा हर एक broadband का अलग-अलग gateway होता तो वो gateway को यहाँ पे इस search में उस address को type कर देना है तो आपको अपने mobile में जाना है आपके mobile का gateway का IP address से वो अलग होगा तो उस IP address को simply यहाँ पे paste कर देना है और यहाँ पे अपने Wi-Fi का जो username और password है वो आपको simply type करके lockdown हो जाना है lockdown होने के बार directly आपको यहाँ पे आपका website open हो जाएगा और फिर इसके बाद आपको यहाँ पे टॉप में एक Wi-Fi का wireless का एक option देखेगा जिस्ट थोड़ आस आपको zoom करना है और यहाँ पे आपको एक network wireless का option देखेगा इसमें जाना है उसके बाद Wi-Fi security में जाना है और जैसी इस option में जाएंगे इसके बाद आपको यहाँ पे आपके Wi-Fi का जो password है वो यहाँ पे देख जाएगा तो you can see that wireless password के option में है तो अगर आपको Wi-Fi का password change करना है तो आपको बस यहाँ से password को remove करना है नए password को type करना है और changes को saved करना है साथ ही मैं आप इस website पे find out भी कर सेथी कि आपके connected Wi-Fi से और कौन-कौन से devices connected है वो भी आप easily यहाँ पे find out कर सकते हैं तो अगर आप जानना चाहते हैं कि कैसे हैं आप find out कर सकते हैं तो आप comment में बताईए मैं उसके लिए लालक से एक topic करूँ करूँ गा जिसमें आपको थोड़ा में detail में बताऊंगा ताकि आप easily इसको समझभा तो बस इसे तरीके से आप अपने connected Wi-Fi का password find out कर सकते हैं अपने घर के broadband Wi-Fi का तो इस लिए लप यू इन 2020 एन फीचर आप स्वेल